दोस्तों, अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं तो आप लोग को एक प्रॉब्लम ज़रूर फेस करना पड़ा होगा कि आपके iqama number पर कितनी Sim card है, और इसको चेक करने का एक आसान तरीका भी है। आप अपने मोबाइल फ़ोन पर ही ये चेक कर सकेंगे कि आपके iqama number पर कितनी Sim card एक्टिवेट है। इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, उस वीडियो को आप link डिस्क्रिप्शन में जो दिया गया है उसके ऊपर क्लिक करके जाके देख सकते हैं और अपने iqama number पर कितनी Sim card एक्टिवेट है ये जान सकते हैं। लेकिन उस वीडियो में मैंने बताया है कि अपनी Absher ID से कैसे आप इस CITC application पर लॉगिन हो पाएंगे और तभी आप ये जान पाएंगे कि आपकी iqama number पर कितनी Sim card हैं और वहीं से आप बंद कर पाएंगे। लेकिन आज की इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप बिना absher ID के इस एप्लीकेशन पर लॉगिन हो पाएंगे और अपनी उन तमाम Sim card को जो कि यूज़लेस हैं, आप उनको इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, उनको बंद कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। सबसे पहला तो आपका iqama number, आपका iqama होना चाहिए। दूसरा, आपका iqama कब एक्सपायर होना है वो डेट चाहिए हिजरी में, यानी अरेबिक तारीख में वो डेट चाहिए जिस तारीख को आपका iqama एक्सपायर हो रहा है। और तीसरा वो कि आपका मोबाइल नंबर जो कि आपके iqama number पर एक्टिवेट है, क्योंकि जब आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे तो आपके उसी नंबर पर ओटीपी जाएगा जो कि आपके iqama number पर एक्टिवेट है। तो इन तीन चीज़ों को तैयार कर लीजिए और फिर इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाइए। लॉगिन होने के बाद आप सभी को पता है कि कैसे आप अपनी उन सारी Sim card को डीएक्टिवेट कर सकते हैं या फिर कह लें कि बंद कर सकते हैं जो कि बिना वजह आपके iqama number पर हैं और आप नई सिम जब लेने जाते हैं तो आपको सिम नहीं मिलती है। तो आइए ले चलते हैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। लेकिन अगर उससे पहले आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमसे आने वाली सारी वीडियोस आप तक की सबसे पहले पहुंच सके और आप ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो मिस ना करें।
लिए आपको अपना CITC app open कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ नीचे न्यू अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको आईडी टाइप मांगेगा, जिसमें आपको iqama सिलेक्ट करना है। आप iqama को सिलेक्ट कर दीजिए। फिर आपको आईडी नंबर एंटर करना है। यहाँ आप अपना iqama का आईडी नंबर एंटर कर दीजिए। आईडी नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ नीचे अपने iqama की एक्सपायरी एंटर कर देना है, जो कि हिजरी में होना चाहिए। तो मैं अपनी iqama की एक्सपायरी यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। iqama की एक्सपायरी एंटर करने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आप ऊपर देख सकते हैं आपका नाम लिख के आ जाएगा और नीचे आपको उस मोबाइल नंबर को एंटर करना है जिस मोबाइल नंबर के ऊपर आप ओटीपी चाहते हैं। जिस नंबर पर आप ओटीपी चाहते हैं उस नंबर को यहाँ एंटर करना है। ध्यान रहे वो मोबाइल नंबर आपकी ही iqama आईडी पर होना चाहिए। तो मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर देता हूँ।
मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ एक नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके उस मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी आएगा, जो नंबर आपने अभी अभी एंटर किया है। तो वेट कर लेते हैं ओटीपी का, क्योंकि ओटीपी हमारे दूसरे मोबाइल पर आएगा, सिम हमारे दूसरे मोबाइल में है। मैं उस ओटीपी को यहाँ एंटर कर देता हूँ। जैसे ही ओटीपी एंटर करेंगे आप citc app में एंटर हो जाएंगे और फिर यहाँ पर आप क्लिक करके आप ये चेक कर सकते हैं कि आपके iqama number पर कितनी Sim card एक्टिवेट है। तो जिस Sim card को आपको बंद करना है उस Sim card को आप बंद कर सकते हैं। उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं और देखकर अपनी Sim card को बंद कर सकते हैं जो कि फ़ालतू आपके iqama number पर एक्टिवेटेड है।
तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं पसंद आई है तो डिसलाइक कर दीजिए। अगर आप डिसलाइक करेंगे या वीडियो को लाइक करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हम जो आपके लिए काम कर रहे हैं, जो वीडियोस बना रहे हैं, आपको अगर नहीं पसंद आ रही हैं तो मैं खुद में इम्प्रूवमेंट लाऊंगा। और आप कमेंट सेक्शन में जाके ये बता सकते हैं, जो भी आपके पास मेरे लिए सजेशन है वो लिख के बता सकते हैं कि हमें खुद में क्या इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, क्या चीज़ मेरे अंदर ऐसी है जो आप लोगों को नहीं पसंद आ रही है। तो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइए कि आप लोगों को क्या चाहिए, क्योंकि जो मैं वीडियोस बनाता हूँ वो आपके लिए ही बनाता हूँ। अगर आपको नहीं पसंद आएगी तो मेरा वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी और मैं आप लोगों को मिलता हूँ किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और मैं आपको।